हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कैसे आप capcut को यूज कर सकते हो। काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं है capcut को हम यूज कर सकते हैं VPN connect करके, तो मैं वही चीज़ आपको दिखाने वाला हूं। सो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर आपके पास एक capcut pro नहीं है तो आप capcut pro लिख के गूगल क्रोम पे सर्च करेंगे तो आपको capcut pro मिल जाएगा। मैं आपको यहाँ पे नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि यूट्यूब के कुछ रूल्स होते हैं जिनको मुझे फॉलो करना पड़ता है। एनीवेज, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो capcut को इंडिया में यूज़ करने के लिए आपको एक VPN की ज़रूरत पड़ेगी एंड VPN को कनेक्ट करके ही आप capcut use कर सकते हो। सो, कौन सा बेस्ट VPN है, कैसे उसे डाउनलोड करना है, कैसे यूज करना है, मीन्स VPN से कैसे कनेक्ट होना है, हर एक चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। सो, आप वीडियो को सिर्फ एंड तक देखते रहिए, आपको हर एक चीज़ पता चल जाएगा। ठीक है, तो VPN को सबसे पहले आपको डाउनलोड करना होगा। सो डाउनलोड करने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना। गूगल प्ले स्टोर जो कि हर एक मोबाइल में होता है, आपके मोबाइल में भी ज़रूर से होगा, तो इसे आप ओपन कर लेना एंड यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर आके आपको सर्च करना है VPN। ठीक है, VPN जैसे ही आप सर्च करोगे आपके सामने बहुत सारे VPN आ जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो। ठीक है, आप यहाँ देख पा रहे हो बहुत सारे secure VPN, turbo VPN, super VPN, बहुत सारे आपको VPN मिल जाएंगे। अब अगर आप मुझसे ये पूछ रहे हो कि भाई इनमें से सबसे बेस्ट कौन सा है, तो मैं सिर्फ आपको यहाँ पे सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप सुपर VPN को यूज़ कर लो, ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देगा। ठीक है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि बाकी जो VPN वो ख़राब हैं फिर उनमें कोई दिक्कत है, नहीं, सब अच्छे हैं, बट मैंने इनमें से सभी को यूज़ किया है almost. Secure, turbo, super, one one, ये चारों को तो मैंने पर्सनली यूज़ किया है। मुझे इनमें से सबसे ज़्यादा अच्छा सुपर VPN लगा है, तो मैं आपको सुपर VPN सजेस्ट कर रहा हूँ, आप इसे यूज़ करना, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। अब इसे डाउनलोड कैसे करना है वो तो आपको पता ही है, सिंपली से इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मतलब कि इंस्टॉल का ऑप्शन आता है, तो इसके ऊपर क्लिक कर देना है एंड थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट करना होगा, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा, मीन्स इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे जस्ट VPN से मतलब कि VPN को इंस्टॉल कर लेना। ठीक है, इंस्टॉल कर लेने के बाद आपको VPN से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो VPN से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको VPN को ओपन करना है। तो जो भी VPN आपने गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल किया है अब उसे आप ओपन कर लेना। लाइक मैंने सुपर VPN को इंस्टॉल करके रखा है तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। एंड एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, VPN सारे होते हैं फ्री, ठीक है, एंड फ्री चीज़ों में ऐड आपको देखने को मिलेंगे, तो इन ऐड के कारण आपको थोड़ा सा टेंशन नहीं लेना है, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि इन्हें आप स्किप वीडियो के ऊपर क्लिक करके स्किप कर सकते हो। एंड ये सिर्फ एक बार ही दिखेंगे, मतलब कि जब आप ऐप को यूज़ करोगे VPN को तो ऐड आपको सिर्फ एक बार ही देखना है, उसके बाद मज़े में फ्री में यूज़ करते रहो, ठीक है। तो ओपन होने के बाद ना सुपर VPN कुछ ऐसा इंटरफेस आपको आ जाएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पे एक बार क्लिक कर लेना है एंड इनमें से आप आइदर यूएस या फिर सिंगापुर को सेलेक्ट करना, क्योंकि इन दोनों जो कंट्री है ना, यहाँ का नेटवर्क काफ़ी बेटर रहता है, ठीक है। तो इन दोनों में से किसी को भी सेलेक्ट करना, मैंने यूएस को रखा है एंड यहाँ पे बैक कर लेना है। उसके बाद कनेक्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। चार पाँच सेकंड के अंदर अंदर आप VPN से कनेक्ट हो जाओगे। तो मैंने आपको यहाँ पे VPN को कैसे डाउनलोड करना है, कौन सा VPN बेस्ट है एंड उसमें कैसे कनेक्ट करना है, तीनों चीज़ बता दिया है, ठीक है। इतना काम आप कर लोगे, देन उसके बाद आप यहाँ पे capcut को बिल्कुल आराम से यूज़ कर सकते हो। एंड एक चीज़ और, अगर आप VPN से कनेक्ट नहीं हुए, आप बोलोगे भाई मैं VPN से कनेक्ट नहीं होगा, मैं डायरेक्ट capcut को यूज़ करेगा, आप कर सकते हो। लेकिन अगर आपने बिना VPN से कनेक्ट किए capcut को यूज़ करोगे तो आपके सामने ये वाला दिक्कत आएगा जिसका नाम है No Internet Connection. आप कोई सा भी इफेक्ट को अप्लाई करने जाओ, No Internet Connection देखने को मिल जाएगा। तो अगर कभी आपको ये दिक्कत आता है तो इसका सिंपल सा सॉल्यूशन है, VPN से कनेक्ट हो जाओ, उसके बाद अपने capcut को यूज़ करो, प्रॉब्लम ख़त्म, ठीक है। और जैसे ही आप capcut को यूज़ करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। आप देख सकते हो बिल्कुल लेटेस्ट वाला capcut है यहाँ पे, ठीक है। अब आपको सिर्फ न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो वीडियो आप एडिट करना चाहते हो उस वीडियो को आप सेलेक्ट कर सकते हो। लाइक मैं ये वाला वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आपका वीडियो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अब आराम से आप यहाँ पे इफेक्ट के ऊपर क्लिक करके, वीडियो इफेक्ट के ऊपर क्लिक करके सारे इफेक्ट वगैरह को यूज कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो इफेक्ट लोड हो रहे हैं, लोड हो चुके। अब इनमें से जो आपको यूज़ करने का मन करेगा सिंपली सा उसके ऊपर आप क्लिक कर देना एंड आपके वीडियो के ऊपर वो अप्लाई हो जाएगा। ओपनिंग एंड क्लोजिंग में जाओगे तो हेलो ब्लर इफेक्ट ये सब मिल जाएंगे, ठीक है। जो भी इफेक्ट आपको यूज़ करना है क्लिक कर दो, थोड़ा सा लोड होगा, उसके बाद आपके वीडियो के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के बाद ये इफेक्ट अप्लाई हो गया। अब उसके बाद आप इसे डन कर सकते हो। तो आप यहाँ देख पा रहे हो सारी चीज़ों को हम इजीली यूज़ कर पा रहे हैं बिना कोई दिक्कत का, ठीक है। यहाँ पे ये इफेक्ट अप्लाई हो गया। अब अगर आप इसमें कोई एनिमेशन ऐड करना चाहते हो तो एनिमेशन वाले ऑप्शन में आ जाओ, सारे एनिमेशन आपके सामने आ जाएंगे। जो अप्लाई करना चाहते हो उसके ऊपर क्लिक कर दो, वो ऐड हो जाएगा।
ठीक है, कोई ट्रांजिशन ऐड करना है मतलब यूज़ करना है तो ट्रांजिशन के ऊपर चले आओ। यहाँ पे काफ़ी सारे ट्रांजिशन मिल जाएंगे, जो यूज़ करने का मन करता है आप यहाँ से कर सकते हो। लाइक इसे सेलेक्ट कर लूँ तो ये भी यहाँ आ गया। ठीक है, मतलब कि इस तरीके से अगर आप अपने capcut को यूज़ करोगे तो 100% इंडिया में भी आप capcut यूज कर पाओगे। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए 1080 के ऊपर क्लिक करके क्वालिटी वगैरह सेलेक्ट करके एक्सपोर्ट कर लेना। तो I hope आपको ये चीज़ समझ आ चुका है कैसे इंडिया में capcut को यूज किया जाता है। अगर आप रियली सीख चुके हो कि कैसे capcut को इंडिया में यूज किया जाता है तो कमेंट करके ज़रूर से जाना कि हाँ भाई मुझे सारे चीज़ें समझ आ गए हैं एंड मैंने capcut को यूज़ किया और capcut मेरा वर्क भी कर रहा है। ठीक है, मुझे कमेंट करके बताओ यार, थोड़ा फीडबैक दिया करो कि वीडियोज़ में क्या हो रही है, क्या मैं गलतियाँ कर रहा हूँ। ठीक है, थोड़ा कनेक्ट होना हमारे साथ है, क्यों नहीं होते हो? मैं क्या तुम्हें रूड नज़र आता हूँ? नहीं ना, तो कनेक्ट हो। ठीक है, और इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।